आज पॉपोर्शन जनेटिक्स का एक महत्ता पूर्ण टोपिक हाड़ी बीनुबर्ग लाव पड़ेंगे इस हाड़ी बीनुबर्ग लाव को लाव अफ एकुलिब्रियम भी बोलते हैं यह नियम इवलिशन की दस्षिश बहुत ही महत्तोर पूर्ण है यह नियम क्या कहता है एलेलिक फ्रिक्वेंसी एड जिनोटाइब फ्रिक्वेंसी रिमेंस से कॉंस्टेट जनरिशन आप्टर जनरिशन यदि किसी पॉपुलिशन के अंदर इवलिशन नहीं हो रहा है तो उस अंदर एलेलिक की फ्रिक्वेंसी और जिनोटाइब की फ्रिक्वेंसी जनरिशन आप्टर जनरिशन वो कॉंस्टेट लेती है यानि उस पॉपुलिशन में किसी परकार का इवलिशन नहीं हो रहा है लेकिन इस नियम की कुछ कंडिशन से जिस पर यह लाग्व होता है वो कं अला पर interpreting हो ऐसी जनरिशन के अंदर से इसका हांचार इवलिशन हो रहा है तो यहां पर यह नियम चाइटर के फैल गयाता है इसलिए वहां पर उस population के अंदर है वो मेटिंग है वो रिंडम होनी चाहिए दूसरा है लार्ज पोपुलिशन लार्ज पोपुलिशन यह नियम तभी लाग होगा जब लार्ज पोपुलिशन अगर नियोगी छोटी पोपुलिशन लोगी तो उसमें जनिटेक डिव्ट होने के सम्हावना नेती है तो इनली फ्रिक्वेंसी चेंज होनी नीची है तो पोपुलिशन है वो बड़े होनी चीए नो मुटेशन उस पोपुलेशन के अंदर किसी भी प्रकार का मुटेशन नहीं होना चीह नहीं तो अदर्वाइस क्या होगा जेनेटीक फ्रिक्वेंस यहों बढ़ जाए नो इम माइगरेशन और इमाइगरेशन उस पोपुलेशन के अंदर ना इमाइगरेशन होना चीह ना इमाइगरेशन होना चीह यानि वहाँ पे कोई भी जन्तु भाहर से अंदर नहीं आना चीह और अंदर से जन्तु भाहर नहीं आना चीह वह उसकोपोरीशन के अदरस्ट करत कि अगर स्टाटि ऊपोपोरीशन के अंदरस्द को का तो स्टाटि होगए, क्लिक अधियां यहां यहां कुल अदरस्ट का का सक सोत्प्ट मेशा स्टेशिक्सिल्षा, तो उस पोपुरेशन के अदर एलील की फ्रिक्वेंसी और जिन्योटार की फ्रिक्वेंसी जन्रेशन आप्र जन्रेशन रहती हैं अपने यू कहा सकते हैं कि किसी प्रकार का एवलिशन नहीं होगा यह कंडिशन होगी तो अब इसको अपने उधान के द्वारा समझते हैं यह अपन यहां के उधान ले ले हुए वह वह फी छोटा उधान ले रहे हुए उस्पे लागून ही होथी है लेकिन यह पर एक्जामपयर बढ़ा लेना थ्म शभआ हो जी एक शबवा होड़ी चक्या पर पांच ही इंडिविज्युल है और उनका जीनोटाइप है वो इस प्रकासे माली जीन का यह जीनोटाइप है तो पांच यह प्रिक्वेंसी देखते हैं में इसका जीनोताय देखते है सबसे पहले जीनोताय यह जीनल पूल जीनल पूल में के तेल यह पांश है तो सब की अम्हें एंगे रहते हैं यह तैग होगे यह सारे के सारे जीन पूर इनका यहां पर रखा है सम्टोटल वाफ़ जीन टेकल टुगेधर अपने सारा का सारा इनका जीन पूर यहां रखा है अब अपने इसकी कैल्कुलेट कर ले जीन एनलेक् फ्रिक्वेंस्य एक यहां पर दू लेक्ट ट है और दूसरा ट एक क्या एक ती है अगर उसकी पूर फ्रिक्वेंस्य निकाले तो ट के लिर्लेक्वेंसी क्या होगी क्या करते है सबसे पर एक मोट आगते हैं टी को पी से रिपर्जेट करते हैं स्मोल पी से ठीक है तो इसकी फ्रिक्वेंसी के आगी टोटल यहां पर 1, 2, 3, 4, 5, 6 है और कितने में से 10 आउट ओपर 10 तो यहां पर इसकी एनलिक फ्रिक्वेंसी क्यापिल टी की आगी प्रिक्वेंसी आगी टीक्वेंसी एसी तरी के से स्मोल टी की फ्रिक्वेंसी और स्मोल टी की फ्रिक्वेंसी को आपने पासे 1, 2, 3, 4 आउट ओफर 10 तो यहां के पॉइंसी क्या से हार्डी वीनबर्गा यहार्डी वीनबर्ग ने जो डीक्वेंसी ती वो क्या P प्लस Q is equal to 1 यह इसकी फस्स रिक्वेंसन है equation first नहां पर अपन देखेंगे 0.6 plus 0.8 4 is equal to 1 यह पहले reaction जन्रेट होती है next अपने genotype frequency genotype frequency genotype frequency अपने पास में यह दो है capital T और small t capital T और small t आई चेकर पॉर्ड के द्वारा समझते हैं अपन यह इस तरी के से अपन चेकर पॉर्ड बना लिया और यह genotype पर वो apple generation काता है इसमें अग हम अपन परते की frequency निका आदिया देगे frequency हरे जिनो टैप frequency of of a dominate of a dominate homozygous dominate कर देते हैं homozygous dominate homozygous dominate में क्या है capital T P और capital T capital T को अपने किसे represent किया है P से तो P P यहनि P स्का है यह इसकी जिरो टैप फ्रिक्रिक्वेंशी आगे किसकी और यह P से और यह T से तापर कह सकते हैं 2 P Q P Q P Q 2 P Q इसी तरीके से फ्रिक्वेंशी आपने इसके निकालते हैं प्रिक्वेंशी ऑफ हो मेंशैंगी मेंशी जरी खारीक्यों क्यूं rozp तो यह आगे क्यूंस करें इस प्रकार से अपने पास में इस तीनों फ्रिक्वेंशी अभ़ आपने दिदौन उताव होगकह तो आपने रियेक्सर के होगी P2PQ प्लस Q2 is equal to 1 यह equation equation second इस तरीके से यह equation second जन दे विए यह भी अपन इसको P2 प्लस Q2 is equal to 1 करते दो भी यह equation आ लाती लेकिन इसका derivation इस प्रकार से नेवा इस प्रकार से इसका derivation होता है तो आपने किसी की भी frequency निकालनी होती है किसी भी की तो आपने इस नेव के रुषार है वो निकाल सकते है जैसे What is the frequency of individual of homozygous dominant What is the frequency of individual of homozygous individual इसके आपने यह homozygous individual है तो इसका क्या जाएगा P2 What is the frequency of homozygous recessive What is the frequency of individual of homozygous recessive small t small t तो इसके frequency आगी क्यो जाएगा माली जैपने को निकालनी है What is the frequency of individual which contain at least one recessive अब one recessive इसके पास में भी है इसके पास में भी है इसके पास में भी है तो यह क्या हो गया क्यू सका है और यह क्या हो गया 2P की Q सका है पासे 2P Q What is the frequency of Dominate कि अपनने यह निकालनी होमोजाइडस Dominate की What is the frequency of Dominate तो Dominate यह भी है यह भी है यह भी और यह भी 3 dominant है तो इसका क्या ज़ेगा तो P-square यह खाली dominant का है, homo-gagous dominant का है, और यह किसका है, यह तीनों निकाने किसका है, P-square plus two-view की dominant का, तो इस दिकेसे अबर frequency निका सकते हैं, तो अबर कुछ numericals है, वो करके देखते, जो मैंने यहाँ पर लिख रखे, तीन numerical है, इन numericals को करते, शेलो, let's start, question number three, first one, if 51 population carry out at least one copy of recessive ellen, जिसे मालेजिए, capital B, small b, capital B, capital B, capital B, small b, capital B, small b, small b, small b, इस 51% population carry out at least one copy of recessive ellen, recessive ellen किसके पास में है, इसके पास में भी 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 है, यह अपनी को दिया आँए, कितना, 51%, यानि 0.51, यह अपने को दिया आँए, ठीक है, अब इससे अपने क्या दिका सकते है, q की frequency, p की frequency, तो p क्या होता है, p plus 2p q plus q square is equal to 1, यह अपने यह reaction है, तो इससे अपने p square दिका सकते, p square is equal to 1 minus this, और this की value क्या है, 0.51, 0.51, तो यह आँए, 0.49, तो p आँए, 0.6, जब अपने पास, p आँए, तो अपने reaction क्या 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 है, p plus q is equal to 1, तो p की वेज़ू क्या होता है, 1, अब अपने को q की निकाल लिए, तो q is equal to 1 minus 0.7, तो यह 0.3, तो अपने पास में p की भी frequency आगी, और q की भी आगी, पूस क्या रहा है, find the frequency of dominant elin, find the frequency of dominant elin, यह dominant है, यह भी dominant है, और यह भी dominant है, dominant हो जाएक, इसको पूछा नहीं है, इसने तो पूछा है, find the frequency of dominant elin, तो अपने को निकालना क्या है, यह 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 निकालना है, तो यह क्या है, p square, plus 2p q, यह निकालना, p square इकना है, 0.49, 2 into p q value किती है, 0.7, और q की है, 3, 0.49, plus, यह यह अगर नोस 11, यह आगर नो, यह आगर नो, यह आगर नो, यह आगर इसकी, find the frequency, dominant elin, यह निकालना क्या है, पूछा यह निकालना, और परसेंटेज में पूछनें तो 91%, यह अपना क्यूसल स्वार होता है, इस तरीके से, नेक्स क्यूशन देंगे स्वेट्स, ब्राउन हैर, capital B, is dominant to blonde हैर, B, ब्राउन हैर, ब्राउन हैर, और दोसा देजरा का है, ब्राउन हैर, यह capital B और यह small B, क्योंकि ब्राउन भी, dominant blood, इफ देर आर 168 ब्राउन हैंड पीपल इन एक, पोपुलिशन आफ टू हैंडे, ब्राउन, इफ देर आर 168 ब्राउन हैंड पीपल, तो ब्राउन हैंड पीपल में आप एक बार इसका, चेकर बोल्ट पर आते हैंगे, आपपस, यह, ब्राउन हैंड, यह भी ब्राउन हैंड, यह भी ब्राउन हैंड और यह भी ब्राउन हैंड, कितना देर रखा हैंड, ब्राउन हैंड पीपल इन एक, पोपुलिशन आप टू हैंडे, तो यह, यह, यह देर रखा हैंड, यह क्या हैंड पी स्कार प्लस टू पी क्यू, और 1 एंगेट और 0.84 क्या आगया P² प्रस 2PQ Q² निकालते हैं अपां Q² इसकल टू 1-P² प्रस 2PQ ये वेल्य अपने को दीगे 1.4 1-0.84 तो ये आगया 0.16 0.16 तो Q आजाएगा 0.4 ये अपने Q की फ्रिक्वेंशी निकालनी अब अपर P की फ्रिक्वेंशी निकालते हैं Q.4 होगा तो P क्या आजाएगा 0.6 तो इसलिए कि ये दोजों की फ्रिक्वेंशी अपने पास में आगी अब कुस्सन में क्या पूछ रहा है What is the predicted frequency of hydrogenus तो hydrogenus कोल सा है ये तो इसको क्या रिपर्जेंट करेंगे 2 PQ 2 PQ 2 into P किता है 0.6 into 0.4 तो इसलिए 0.42 तो इसलिए 0.48 से किता है What is the frequency of hydrogenus लूमेंट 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 ये है इसको किसे रिपर जेट करेंगे P स्कार से तो P किता है 0.6 0.6 into 0.6 is equal to 0.36 What is the predicted frequency of होमोजाइगर शिशेशी होमोजाइगर शिशेशी जे रहा तो इसको किसे रिपर जेट करते है Q स्कार से Q किता है अपने बास 0.48 0.4 into 0.16 तो ये तिनों की इस प्रकास है लूमेंट ये अफन निखा सकते हैं, तो यह इनके तीनों की आश्व है, एक किसम और करते हैं, इक 98 आउट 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 इंडिविजिए इने पोपुलेशन अक्स्प्रेस्ट रेसेशी फिनोटाइप, जाउट आउट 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 98 upon 200 तो यह आगया 49 upon 100 यहनी 49 तो Q square रेटिकल 2 आगया, 049 Q आगया, 07 अब Q आगया अपने पास में 07 आगया, तो P कितना लेगा 07 07 पूचा क्या है 5 percentage of the population would be hydrozygous इन में से hydrozygous कितने percent में होगे यह और यह दो इसको आगया, किसे रिपरजेंट कर दे 2P Q 2 into T कितना है, 0.3 और कितना है, 0.7 कितना भी आगया यह 0.40 तो यह 5 percentage आगया, पूचा क्या आगया, तो यह इतने hydrozygous होंगे, percentage में पूचे, तो 42% क्या हुए hydrozygous होते हैं इस तरीके से hardy-veal-varag law समझने के बाद में आपना है, इस प्रकार की क्युसर्स निमरी कच क्युसर्स है, उनको सुन कर सकते हैं तो यह hardy-veal-varag law है और इस law को है, वो law of equilibrium भी बोलते हैं और यह दो वेक्यानिकों ने दियादा मिलिकर के एक का नाम हाड़ी और दुसरे का नाम है wean-varag एक बार इपीड कर देता हूं यह rules क्या क्या था है analytic frequency and genotype frequency remains cost rate generation after generation population किसी भी population के अंदर अगर evolution नहीं हो रहा है तो उसकी gene frequency change नहीं होती है cost rates बनी रहती है law equilibrium लेकिन उसके लिए conditions है conditions कौन सी है random meeting होनी चाहिए population large होनी चाहिए उसमें किसी परकार का mutation नहीं हो रहा चाहिए और उसमें किसी परकार के बासे जनतु प्रिवेशन नहीं करना चाहिए नहीं बासे अंदर प्रिवेशन करना चाहिए और अंदर से बास और किसी प्रकार का sexual selection दिवाना चाहिए selective selection में क्या होगा particular जनतु की particular allele की frequency य इसलिए यसा यह 5 conditions उसके लिए अनिवारिये इस त्रीके से हार्डी मीन वेलो नुमेरिकल अस्पेक्स ही कॉम्ट्रीट होता है नेक्स्ट अपन जेनेटिक डिप्ट पडेंगे थैक्यू